नमस्कार दोस्तों, मैं संजय जैन एक बार फिर से आपके सामने हाजिर हूँ। आज हम चर्चा करेंगे कि किन लोगों को नीले कलर के कपड़े या काले कलर के कपड़े पहनना अवॉइड करना चाहिए। जब भी कुंडली में जो मैलेफिक प्लैनेट्स हैं वो ख़राब हो रहे हो, जैसे स्पेशली इसमें हम दो प्लैनेट लेते हैं जिस टॉपिक की आज हम चर्चा कर रहे हैं कि नीला कलर और काला कलर कब नहीं पहनना चाहिए। अब पहले हम जिक्र करते हैं कि नीला कलर कब नहीं पहनना चाहिए। जब कुंडली में राहु खाना नंबर आठ में हो या राहु खाना नंबर बारह में हो, इसके अलावा राहु बुध की युति हो, राहु चंद्र की युति हो, सूर्य राहु की युति हो, तो इस कॉम्बिनेशन में या कुंडली में राहु कहीं भी बैठ के मंदा हो रहा हो, खराब असर का हो रहा हो, या किसी एंटी प्लेनेट के साथ में बैठा हो, तो उस समय राहु का जो कलर है वो नीला कलर है। राहु बिल्कुल नीला कलर है, तो उस समय में राहु की एनर्जी को ज़्यादा बढ़ाना, सामने वाले प्लेनेट की जो मदद वाली, जिस घर में वो बैठा है उस घर की तासीर, उस घर का जो मालिक है उसके प्रभाव जो है उसके अच्छे इफेक्ट को कम कर देता। यानी राहु कहीं भी अगर किसी एंटी प्लेनेट के घर में बैठा है या जो मैंने कॉम्बिनेशन बताया वहाँ बैठा है और मंदा बैठा हुआ, तो वो क्या करेगा कि मंदा बैठा है तब तो ख़राब असर करेगा। नीला कलर जो है राहु का कलर, जब राहु पहले से ही मंदा है और उसकी एनर्जी को आपने बूस्ट कर दिया, यानी नीले रंग के कपड़े पहने उसकी एनर्जी को बूस्ट कर दिया, तो राहु का जो मंदापन है वो और उभर के आएगा। तो उस केस में मना किया जाता है कि राहु आठ बारह में हो, राहु सूर्य के साथ में हो, राहु चंद्र के साथ में हो, राहु मंगल के साथ में हो, या राहु उन घरों में बैठा हो जो उसके एंटी प्लेनेट के घर हैं। और राहु अगर ख़राब हो रहा हो तो राहु की एनर्जी को ज़्यादा बढ़ाने की कोशिश नहीं करनी चाहिए, यानी राहु का नीला कलर है उसको पहनना अवॉइड करना चाहिए। इसके अलावा जब शनि, शनि का जो कलर है वो आ, काला कलर है। शनि जब खाना नंबर एक में हो, खाना नंबर एक जो है वो सूर्य और मंगल का मकान है, तो अब खाना नंबर एक के समय Lalkitab यहाँ शनि को नीच का मानती है, और खाना नंबर पाँच जो है वो सूरज का और बृहस्पति का घर है। तो ऐसे समय में आ, काला रंग पहनना अवॉइड करना चाहिए। या शनि के घरों में, शनि के घर हैं टेंथ हाउस और इलेवेंथ हाउस, शनि के घर में अगर सूरज बैठा हो, एट्थ हाउस, एट्थ हाउस का हेड क्वार्टर है, एट्थ टेंथ और इलेवेंथ हाउस में अगर सूरज बैठा हो तो उस समय काला कलर पहनना अवॉइड करना चाहिए। इसके अलावा सूर्य और शनि की युति हो, आ, ये कुछ कॉम्बिनेशन है जहाँ पे काला कलर पहनने की मनाही, या या फिर कुंडली में शनि कहीं भी मंदा हो रहा हो, शनि कहीं भी मंदा हो रहा हो तो उस केस में काला कलर, काला कलर पहनना अवॉइड करें, क्योंकि इससे क्या होता है कि शनि की ऑरा बढ़ जाती है, शनि की जो तासीर है वो बढ़ जाती है, और शनि का जो मंदा रिजल्ट है, जो पहले से ही मंदा है, तो उसके प्रभाव में और ज़्यादा वृद्धि हो जाती है। तो इसलिए कुछ ही स्पेसिफिक सिचुएशन है, शनि लग्न की है, शनि फिफ्थ हाउस की है, या फिर सूरज एट्थ टेंथ और इलेवेंथ हाउस में उस समय है, सूर्य शनि की युति है उस समय है, हाँ, तो ये कुछ कॉम्बिनेशन है जो मैंने आपको बताया कि उस समय काला कलर पहनना अवॉइड करना चाहिए। तो ये दोनों चीज़ें बता दी कि नीला और काला कलर नहीं पहनना। जब दोनों ही प्लेनेट ख़राब हैं, राहु भी ख़राब है, शनि भी ख़राब है, तो उस समय नीला कपड़ा, नीले रंग के कपड़े पहनना या फिर काले रंग के कपड़े पहनना इन मैलेफिक प्लैनेट्स की एनर्जी को बढ़ाने के बराबर है। तो इनकी एनर्जी को ज़्यादा, क्योंकि जितनी ये नेगेटिव एनर्जी रेज करेंगे, फिर नेगेटिव एनर्जी को बढ़ाएंगे, ये पहले से मंदे हैं तो नेगेटिव एनर्जी को बढ़ाएंगे। तो कोशिश करें कि सौम्य ग्रह जो कुंडली में अच्छे प्लैनेट बैठे हुए हैं, तो उन सौम्य ग्रहों की तासीर को बढ़ाने वाली कलर के कपड़े आप पहने, तो उससे पॉजिटिविटी भी आएगी और वो रंग आपको सूट भी करेंगे। तो ये कॉम्बिनेशन था। आशा है आप इस वीडियो से मेरे लाभान्वित हुए होंगे, और अगर आप अपना टेवा मुझे दिखाना चाहते हैं तो आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। धन्यवाद।